अस्सलाम students, how are you? कैसे हैं आप सब? Now let's start our English lesson. Open your English books. Open the page number three. Have you open it? Okay. Wow, कितने ब्यूटीफुल पिक्चर्स हैं, है ना? हम्म Who is this? ये कौन है? ये एक लड़की है और उसके हैंड में क्या है? बॉल। This is ball. हम्म उसके पास एक लड़का भी है और लड़के के हैंड में क्या है? This is bat. ये क्या है छोटा सा? ये एक रैबिट है। This is rabbit. और उसके पीछे क्या है? स्लाइड्स। ये क्या है? ये तो आपको पता होगा। हम्म ये स्विंग्स हैं। और क्या है? हम्म This is grass. वाह, यहाँ पे तो एक बड़ा सा लॉयन भी है, है ना? हम्म यहाँ पे देखिए फ्लावर्स भी हैं। वाह, कितने ब्यूटीफुल फ्लावर्स हैं, है ना? हम्म यहाँ पे बेंच भी है। Today our topic is On the Playground. सब बच्चे मेरे साथ रिपीट करें। On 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 the the playground. On the playground. On the playground. This is a boy. Let's suppose कि इसका नाम क्या है? अली। क्या नाम है इसका? अली। ये एक लड़की है। Let's suppose इसका नेम है सना। ये लड़का इस लड़की को क्या बता रहा है? हेलो, सलाम कर रहा है। आपको पता है कि इंग्लिश में सलाम करने को बोलते हैं हेलो, पता है आपको? हम्म Hello, my name is Ali. ये इसको सलाम करने के बाद क्या कहता है? कहता है मेरा नाम अली है। और क्या कह रहा है? I am six years old. मैं छः साल का हूँ। क्या इसको बता रहा है? बोल रहा है मेरा नाम अली है और मैं छः साल का हूँ। और ये लड़की इसको क्या बता रही है, पता है आपको? हम्म ये बोल रही है हेलो। ये भी इसको सलाम कर रही है और बोलती है my name is Sana. मेरा नाम सना है। I am five years old. मैं पाँच साल की हूँ। ये कितने साल का था? ये तो छः साल का था। और ये इसको क्या बता रही है? ये कितने साल की है? पाँच साल की। ओ, ये लॉयन क्या कहना चाह रहा है, आपको पता है? ये लॉयन क्या कह रहा है? क्या कहता है, पता है किसी को? हम्म ये कह रहा है she is a girl. वो एक लड़की है। आपको पता है जब भी कभी हम गर्ल जहाँ पे देखेंगे उसके साथ हम क्या देखेंगे कि उसके साथ शी का यूज़ होगा। She girl, she गर्ल। जब भी हम किसी लड़की का नाम बताएंगे तो उसके साथ क्या यूज़ करेंगे? शी। और जब हम किसी लड़के के बारे में बताएंगे तो हम क्या यूज़ करेंगे? हम्म, तब हम ही यूज़ करेंगे। He is a boy. वो एक लड़का है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने क्या सीखा? आज हमने ये सीखा है कि अगर कोई आपसे आपका नाम पूछेगा तो आप क्या कहेंगे? My name is, जो भी आपका नाम होगा आप वो बताएंगे। जैसे मेरा नाम सानिया है तो मैं कहूँगी my name is Sania. तो आप क्या कहेंगे? जो आपका नाम होगा आप वो बोलेंगे। उसके बाद जब अगर आपसे कोई पूछे कि आप कितने साल के हैं तो आप क्या बताएंगे? जो बच्चा सिक्स का होगा वो बोलेगा I am six years old. और जो फाइव का होगा वो क्या बोलेगा? I am five years old. और क्या सीखा हमने? और हमने ये सीखा कि जब भी हम किसी लड़की के बारे में पढ़ते हैं तो उसके लिए she use करते हैं, या तो उसका नाम आ जाता है या उसके साथ शी आ जाता है। और जब हम किसी लड़के के बारे में पढ़ते हैं तो उसके साथ ही यूज़ करेंगे, या तो उस लड़के का नाम आएगा या उसके साथ ही आएगा।